Hello everyone, good morning, नमस्ते and welcome to my vlog. तो वीर को मैंने ड्रॉप कर दिया है school में, सेवन सेवनटीन हुआ है और सेवन थर्टी से पहले मुझे वेदांत को school में ड्रॉप करना है। अभी मैं आधे रास्ते में हूँ, घर जाके वेदांत को पिक करके ड्रॉप करूँगी। एक्चुअली हस्बैंड को आज कॉल था सुबह सुबह, तो वो बिज़ी हो गए हैं अपने काम में, इसीलिए मुझे ये दौड़ करनी पड़ रही है, वरना वो उसको एक बच्चे को ड्रॉप कर दे और मैं एक को ड्रॉप कर देती हूँ, पर ऑफिस का कॉल होता है तो इस तरह से हो जाता है। और वीर को सेवन टेन से पहले हम ड्रॉप नहीं कर सकते। तो अभी हुआ है सेवन ट्वेंटी नाइन, वेदांत को मैंने ड्रॉप कर दिया है फाइनली सेवन थर्टी से पहले। तो मिशन सक्सेसफुल। बच्चों के साथ सुबह सुबह इतनी दौड़धाम, इतनी टाइम टू टाइम सब कुछ मैनेज करना बहुत टफ हो जाता है जब हस्बैंड का कॉल सुबह होता है, वरना हस्बैंड और हम दोनों मिलके अच्छे से मैनेज कर लेते हैं, पर कॉल ऑन कॉल ड्यूटी होती है तो आ जाता है कभी-कभी ऐसे टाइम पे जब बहुत कुछ काम हो घर में तभी आता है। तो खैर बच्चे दोनों चले गए हैं school और आ, आजकल वो हरिकेन का टाइम है, फ्लोरिडा में शायद लैंड हो गया है इडालिया, तो उसकी यहाँ पे इतनी ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं है, पर हल्की हल्की सी इफ़ेक्ट है। साउथ पार्ट ऑफ जॉर्जिया में बहुत ज़्यादा है इफ़ेक्ट, पर हमारे यहाँ थोड़ा बहुत ही है, पर रेन हो रहा है, पूरी रात थोड़ा थोड़ा बारिश होती रही और स्कैटर थंडरस्टॉर्म जैसा है वेदर। तो मैं बाहर गई थी पीछे देखने के लिए कि कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ, क्योंकि थोड़ा बहुत विंड भी था और बहुत ज़ोरों से बारिश होती है तो कुछ गमले गिर जाते हैं, तो वो देख के आ गई। और पाँच मिनट शांति से बैठने के बाद अभी मैं बनाऊंगी चाय सुबह की। और अभी हुआ है टाइम सेवन फिफ्टी सेवन। तो हस्बैंड का कॉल अभी चालू ही है, उसका उनका कॉल अभी ख़त्म होगा पाँच एक मिनट में, तो उससे पहले मैं चाय रख दूंगी बनने के लिए और उसके बाद हम करेंगे breakfast. आज एकदम सिंपल सा चाय और चकली का breakfast ही करना है, बाद में कुछ बनाऊंगी क्योंकि सुबह बहुत जल्दी जल्दी हो जाती है, दोनों बच्चों का school और उनको ड्रॉप करना, बच्चों को भी थोड़ा सा छोटा है तो उसे उठाना पड़ता है बहुत जल्दी, तो इन सब में ही पूरा टाइम निकल गया अब तक का। और ये मेरा लेमन ग्रास, जब पूरा समर होता है तो समर में लेमन ग्रास जब तक ये रहेगा ग्रीन तब तक हम अच्छी खासी चाय में यूज़ कर लेते हैं इसका, तो बहुत ही फ्लेवरफुल चाय बनती है। और ये इनमें विटामिन और मिनरल्स भी बहुत ही हेल्थ के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। और जिन लोगों को इनका फ्लेवर पसंद आए उसे यूज़ करना ही चाहिए, जैसी भी रेसिपी में आप यूज़ कर सकें। वैसे इसकी ग्रीन टी भी बना के पियोगे ना तब भी बहुत अच्छा लगेगा। सिर्फ वाटर, जिंजर और लेमन ग्रास उसको हम बॉईल करना है और हल्का सा इसे ठंडा करने के बाद पियेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। और हो गई मेरी चाय रेडी। चाय और चकरी के साथ आज हम हमारा क्विक सा फटाफट से बन जाने वाला फटाफट से हो जाने वाला breakfast एंजॉय करेंगे। गुड़ वाली चाय है ये। सो और उसके बाद आज backyard में थोड़ा सा राउंड लगाऊंगी, एक दो वेजिटेबल्स भी पिक करनी है lunch और dinner के लिए। एक्चुअली dinner के लिए ही दो रेसिपी बनाऊंगी सब्जी की। और मैं बाहर आई तो यहाँ पे बटरफ्लाई सुबह सुबह भी बहुत सारे थे। एक को मैंने यहाँ पे कैप्चर कर लिया कैमरे में। एक्चुअली क्या होता है ना, इस सीज़न में बट बहुत सारे बटरफ्लाइज दिखते हैं इस एरिया में। नॉर्थ में जब टेम्परेचर डाउन जाना शुरू हो जाता है उससे पहले बहुत सारे बटरफ्लाई साउथ में मूव करना शुरू करते हैं। तो इस टाइम पे समर के एंड में फॉल शुरू होने से पहले बटरफ्लाइज इस एरिया में होते हैं, अटलांटा एरिया में। उसके बाद धीरे धीरे जब यहाँ पे टेम्परेचर डाउन होना शुरू होगा तो वो मैक्सिको की साइड मूव हो जाएंगे और स्प्रिंग सीज़न में वापस आएंगे, जो भी सर्वाइव कर जाए और जो नए बटरफ्लाइज बेबी बटरफ्लाइज हो वो सब वापस आते हैं। तो स्प्रिंग में भी बहुत सारे बटरफ्लाइज इस एरिया में दिखते हैं। बटरफ्लाइज इतनी क्वांटिटी में दिखते हैं कि कई बार तो ये लगे कि ये एरिया में पूरे बटरफ्लाइज ही रहते हैं। और ये देखिए मेरे बेल पेपर्स, आज मैं हरी मिर्ची तोड़ने नहीं आई, आज आई हूँ बेल पेपर को पिक करने के लिए। बहुत सारे आए हैं बेल पेपर्स और बेल पेपर्स मेरे घर में सबको पसंद भी बहुत है। वैसे हरी मिर्ची भी अच्छी खासी हो गई है, पर एक दो दिन में पिक करूँगी। थोड़ी सी मैं फ्रीज़र में स्टोर करूँगी विंटर के लिए, पेस्ट बनाऊँगी, थोड़ी सी चॉप करके स्टोर करूँगी। और ये देखिए बटरफ्लाई बटरफ्लाइज बोल रही हूँ, मेरे बेल पेपर्स बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, इस पे कलर भी आना शुरू हो गया था। तो ये एकदम फ्रेश अभी जाएंगे और रात होने से पहले खाना खा के हम खा भी लेंगे इसका। और आज थोड़ा सा भाजी भी पिक करूँगी। और यहाँ पे आई तो मैंने देखा कि बहुत सारे चिलीज़ हो गए हैं, थाई चिलीज़ एकदम ऊपर ऊपर दिख रहे हैं और ये इंडियन स्टाइल वाले मीडियम स्पाइसी। तो चिलीज़ को भी मुझे पिक करना पड़ेगा। अगर मैं ये चिलीज़ पिक करूँगी तभी नए चिलीज़ आएंगे, वरना ये सब इसका जो न्यूट्रिशन सब ये खा जाता है तो नए चिलीज़ को इतना अच्छा जल्दी से ग्रो होने नहीं देते। तो उसको मुझे टाइम निकाल के करना पड़ेगा बाद में, क्योंकि चिलीज़ पिक तो कर लिया पर उसके बाद उसको प्रोसेस करके रखना भी पड़ेगा। और यहाँ पे मैं टांडरजा की भाजी लेने आई हूँ। ये हमारे यहाँ इसे टांडरजा की भाजी बोलते हैं, दूसरी जगह पे क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है, पर मुझे पता है कि पूरे इंडिया में ये बहुत अच्छी खासी खाई जाती है। और ये सीड्स एक बार डाला था, उसके बाद अपने आप ही हर साल गिरती रहती है। जो पक्के सीड्स हो गया हो वो यहाँ पे गिर जाएगा और इसी एरिया में गिरता है तो उसी से ये आ, हर साल होती रहती है। तो मुझे ये एरिया एरिया एक्चुअली क्लीन भी करना है, यहाँ पे मुझे डालना है स्पिनच। अभी क्या है ना, टेम्परेचर नाइन्टीज़ में से कम होकर एटीज़ में जाएगा। तो मैं स्पिनच और ऐसी लीफी वेजिटेबल्स डाल सकूँगी। और ये देखिए मेरे हनी धनिया के प्लांट्स छोटे-छोटे इस एरिया में मैंने थोड़े से डाले थे सीड्स, तो थोड़े बहुत ग्रो होने लग गए हैं, तो उसे भी स्पेस मिल जाएगी ग्रो होने के लिए। और ये मेरी वेजिटेबल आज एक डिश भी हो जाएगी। खाने में वैसे बहुत ही हेल्दी होता है ये, और एकदम फ्रेश फ्रेश देख सकते हैं आप, एकदम फ्रेश और छोटे-छोटे प्लांट्स हैं तो बहुत ही टेस्टी लगती है। वैसे मेरे घर में सबको ये भाजी बहुत ही पसंद है। मेरे घर में लीफी वेजिटेबल्स सब लोग खाते हैं, बच्चे लोग भी मुंह कभी भी नहीं बिगाड़ते। और मैं इसे बाहर ही वॉश कर लूँगी एक अच्छी तरह से, ताकि डर्ट बहुत नहीं जाए घर में। वैसे रेनी सीज़न होता है ना तो बहुत डर्टी हो जाती है ये। घर में आके उसे भी वॉश कर लिया है मैंने। और यहाँ पे बेल पेपर जो मैं लाई थी आज, उसी को चॉप कर रही हूँ। तो आज मैं बेल पेपर बेसन की सब्ज़ी बनाऊँगी। आधा अनियन को चॉप करके मैंने इसे रोस्ट कर लिया है और इसमें जाएगा बेल पेपर, और आधा बचा हुआ अनियन को मैंने क्यूब्स करके डाल दिया है यहाँ पे। हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और जाएगा धनिया पाउडर, थोड़ा सा सॉल्ट। दूसरी तरफ मैंने चावल भी चढ़ा दिया है। चावल और स्पिनच का आज कुछ बनाने वाली हूँ जो मेरे घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो वो रेसिपी भी शेयर करूँगी। और अभी हुआ है दोपहर का टाइम, वेदांत सॉरी वीर के आने के पहले का टाइम है। वीर को लेने जाने से पहले मैं थोड़ा सा बेसिक प्रिपरेशन करके ही जाती हूँ। और यहाँ पे बेसन को मैं भून के डालूँगी ताकि पकने में बहुत आसानी हो जाए और ऐसा ना हो कि हमें बेसन पकाने अंदर मिक्स करें वेजिटेबल्स के साथ तो बेसन अलग हो जाए और सब्जी कोट अच्छे से ना हो। तो बेसन को पका के डालेंगे तो सब्जी को अच्छे से कोट कर लेगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाला है पनीर, आप चाहो तो आलू भी डाल सकते हो और चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, सिर्फ अनियन और बेल पेपर से भी अच्छा बनेगा। अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऑलमोस्ट पक गया है तो इस स्टेज पे हम डालेंगे बेसन भुना हुआ। बेसन अराउंड तीन चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है और इस पर सॉल्ट, धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर। अब हमें मिक्स नहीं करना है, इस तरह से ही इसे एक मिनट तक कवर करके लो फ्लेम पे ऐसे ही पकने देना है। उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे तो ये सब्जी को अच्छे से कोट कर लेंगे। ऐसा नहीं होगा कि बेसन साइड्स पे अलग ही इसकी गुठलियाँ बन जाएं। और एक मिनट के बाद फिर से डालेंगे दो तीन चम्मच जितना भी बेसन आपको डालना हो। सिर्फ इस अगेन ये प्रोसेस करेंगे, कवर करके इसे थोड़ी देर रहने देंगे और उसके बाद उसको मिक्स करेंगे। और दूसरी तरफ मैं यहाँ पे बेबी स्पिनच ली है मैंने, और ये रेसिपी आप बेबी स्पिनच से बनाओगे ना तो परफेक्ट बनेगी, क्योंकि स्पिनच को, बड़ी वाली स्पिनच हो तो उसे हल्का सा ब्लांच या बॉईल करना ज़रूरी होता है, वो कच्ची लगती है और स्टेम भी उसमें होता है। तो बेबी स्पिनच में क्या होता है कि आपको इसे डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसे ब्लांच भी नहीं करूँगी, वॉश करके सीधे इसकी पेस्ट बनाऊँगी। तो इस तरह से क्या होता है, न्यूट्रिशंस कोई भी लॉस नहीं होता। अब ब्लांच भी करेंगे ना तो थोड़ा बहुत पानी में चला ही जाता है इसका न्यूट्रिशंस। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार हैंडफुल डाल दिया है स्पिनच, साथ में दो गार्लिक, जीरा डाला है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और यहाँ पे वन फोर्थ कटा हुआ नींबू का रस डाल दिया है। ये ग्रीन कलर मेंटेन करने करने के लिए परफेक्ट रहता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। इसकी हम पेस्ट बनाएंगे और सीधा इसका यूज़ करेंगे। हल्का सा पल्स दे देंगे और इसको थोड़ा सा क्रश हो जाए, बस इस स्टेज पे आ जाए। उसके बाद यहाँ पे एक बड़ा सा टेबलस्पून डाल दिया है मैंने दही और इसकी एक बारीक सी पेस्ट बनाएंगे। इससे क्या होता है कि क्रीमीनेस भी आ जाती है और हरा कलर मेंटेन करने के लिए भी इजी हो जाता है। तो इस पेस्ट को हम स्टोर कर सकते हैं फ्रीज़ के अंदर एक दिन के लिए। अभी मैंने इसे फ्रीज़ में रख दिया है, जब हमें खाना होगा राइस तब भी मैं बनाऊंगी। और हमारी सब्जी में मैंने डाल दिया है वन कप, वन फोर्थ कप जितना गरम गरम पानी। इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके एक दो मिनट रहने देंगे और सब्जी हमारी हो गई रेडी। आप चाहो तो गरम मसाला भी डाल सकते हो हल्का हल्का सा। और वीर को लेने जाने से पहले हल्का सा आज breakfast नहीं किया था तो एक ब्रंच जैसा कर लेंगे कॉफ़ी के साथ। सैंडविच बनाऊंगी एकदम लाइट वाली। ब्रेड पे मैंने श्रीराचा सॉस डाल लिया है, हल्की हल्की सी चीज़ ताकि ब्रेड अच्छे से स्टिक हो जाए। और यहाँ पे लेटस कट करके डाल दिया है, टमाटर, और आप चाहो तो अनियन भी डाल सकते हो। और डालूंगी मैं पिकल। पिकल से अच्छा सा फ्लेवर भी आएगा और स्पाइसीनेस भी आएगी। और ये पिकल मैंने लास्ट ईयर अपने घर पे ही बनाए थे, होममेड पिकल्स है ये अमेरिकन स्टाइल के। और लास्ट ईयर मेरे garden में जो चिलीज हुए थे हलापिनो और सेरानो पेपर, उसी का बनाया था। तो अभी तक अच्छा है, एकदम फ्रेश बाहर से लाया हो वैसा ही। इस बार मेरे पास हलापिनो नहीं है, पर मैं जो भी पेपर हो उससे बनाऊंगी और रेसिपी भी शेयर करूंगी। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पनीर और क्यूकम्बर डाल दिया है और दूसरे यहाँ पे चटनी डाल दी है। थोड़ा सा यहाँ पे डालूंगी मैं एवोकाडो क्रीमीनेस के लिए, और ये ऊपर से थोड़ा सा हल्का सा चीज़ ताकि ब्रेड अच्छे से स्टिक हो जाए। और ये जाएगा टोस्ट होने के लिए। आज मैं इसे तवा पे ही टोस्ट करूँगी। दो ही सैंडविच बनानी है हस्बैंड के लिए और मेरे लिए, तो फटाफट से इस पे ही टोस्ट कर लूँगी। कोई घी बटर यूज़ नहीं किया, पर अच्छे से टोस्ट हो गई है। और आज कॉफ़ी बनाऊंगी। वैसे हाँ, हम लोग बहुत बिग फ़ैन नहीं है कॉफ़ी के, पर कई बार होता है ना कि सैंडविच के साथ कॉफ़ी बहुत अच्छी जाती है। चाय से ज़्यादा कॉफ़ी अच्छी लगती है हम लोगों को सैंडविच के साथ। तो मैंने यहाँ पे ब्रू कॉफ़ी को कर लिया है, हल्का सा फेंट लिया है, फ्रॉडर था मेरे पास तो उसी से आधा कप, आधा जाएगा मिल्क और आधा गर्म पानी। एक कप में थोड़ा सा हल्का कॉफ़ी डाला है और एक में थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग। मुझे थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग वाली कॉफ़ी पसंद है, इसलिए हस्बैंड को बहुत ज़्यादा कॉफ़ी या चाय पसंद है ही नहीं, तो बहुत स्ट्रॉन्ग तो उनको बिल्कुल पसंद नहीं, तो उनके लिए थोड़ा सा लाइट। और ये हो गई सैंडविच हमारी रेडी और इसी के साथ हमारा हो गया lunch. इसके बाद जाएंगे वीर को पिकअप करने के लिए। हस्बैंड का कॉल नहीं है अभी, तो हस्बैंड ही जाएंगे आज।
तो सुबह बहुत जल्दी जल्दी हो गया और उसके बाद भी पूरे दिन बिजी थी। और आज तो मैंने पूरा बाथरूम, घर में फोर एंड हाफ बाथरूम है तो पूरा बाथरूम वन गो में फिनिश कर लिया, cleaning कर लिया। तो अच्छा खासा काम हो गया। घर में वैसे डीप cleaning होती ही रहती है, पर बाथरूम तो बच्चे लोग नीचे हो तो नीचे के सभी यूज़ करते हैं और ऊपर हो तो अपस्टेयर्स हो तो अपस्टेयर्स के करते हैं, तो सभी बाथरूम यूज़ हो ही जाते हैं। तो आज एकदम डीप cleaning कर दी, मुझे दो घंटे से ज़्यादा लग गया बाथरूम्स को क्लीन करने में। और अब खाना बना लिया है, हस्बैंड जाएंगे वीर को पिकअप करने के लिए और तब तक मैं करूँगी थोड़ा सा रेस्ट। और वीर आ गया था, वीर आजकल school में lunch कर रहा है, तो आने के बाद उसने सिर्फ दूध पिया, तो वो dinner थोड़ा सा देर देर से करेगा, वेदांत आएगा तब lunch या dinner जो भी बोलो। तो आज मैं अलग रेसिपी बना रही हूँ तो वो शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने काले चने को सोक करके रखा था वो डाल दिया है, थोड़ा सा दही, साथ में सूजी डाला है, हल्दी powder, green chilli, red chilli powder, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा अजवाइन और नमक डाल दिया है और साथ में डाला है धनिया पाउडर। बस इसी को मिक्स करके हमें थोड़ा सा पानी डाल के इसकी बनानी है स्मूथ सी पेस्ट। तो इससे आप चिल्ला बना सकते हो, डोसा बना सकते हो, अप्पम उत्तपम बना सकते हो या सेवरी पैनकेक भी बना सकते हो। और ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। और ये देखिए इस तरह से पेस्ट बनाना है और इसको पानी की कंसिस्टेंसी हमें एडजस्ट कर लेनी है, जो भी चीज़ आप बना रहे हो उस उसके हिसाब से। तो एक्चुअली चने मैंने सब्जी बनाने के लिए डाले थे, पर वेजिटेबल्स backyard में से मिल गए तो मैंने सोचा इसका कुछ और यूज़ कर लूँ, थोड़ा सा हेल्दी भी डाइट हो जाएगा और साथ में एक टेस्टी यमी प्रोटीन से फुल रेसिपी भी हो जाएगी। और वेदांत आ गया है तो सब्जी रेडी है, रोटियां भी बना ली है, तो मैं राइस का फाइनल टच दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने घी ले लिया है दो चम्मच, जीरा और अजवाइन डाल लिया है, करी पत्ता बाय डिफ़ॉल्ट में रह जाता ही आजकल, थोड़ी सी हींग और साथ में गया अनियन आधा कटा हुआ। अनियन को अच्छे से रोस्ट कर लेना है हमें, हल्का सा सॉल्ट डाल देंगे तो फटाफट से रोस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप चाहो तो थोड़ा सा कॉर्न भी यूज़ कर सकते हो या फिर पनीर के चंक्स भी डाल सकते हो। थोड़ा सा जाएगा किचन किंग मसाला और हमने जो पेस्ट बनाई थी स्पिनच वाली वो डाल दी है मैंने। अब हम करेंगे एक दो मिनट इसे रोस्ट। बेबी स्पिनच है तो ये पकने में बहुत देर नहीं लगेगा, फटाफट से पक जाएगी। और गार्लिक को तो हमने पेस्ट में ही डाल दिया था, दूसरा कुछ डालने की ज़रूरत है नहीं। हल्का सा सॉल्ट और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और पिंच ऑफ हल्दी पाउडर मिक्स कर लेना है और इसे करना है हमें कुक, बिना कवर किए ही ऐसे ही कुक कर लेंगे तो ये कुक हो जाएगा। इसको आप पालक पनीर भी बना सकते हो। इस स्टेज पे आप अगर पनीर डाल दीजिए और हल्का सा क्रीम ऊपर से, तो हो गया पालक पनीर आपका रेडी।
और यहाँ पे मुझे राइस बनाना था, राइस ऑलरेडी कुक था तो राइस को मैंने डाल दिया है इसमें। तो राइस को आप बिरयानी का राइस जिस तरह से बनाते हो इतना ही कुक करना है, अराउंड 80 टू 90 परसेंट, और उससे ज़्यादा कुक नहीं करना, तभी ये शेप मेंटेन करेगा, क्योंकि अभी हम इसे थोड़ी देर पकाएंगे स्पिनच में डालने के बाद भी, तो 100% पक जाएगा और ये ब्रेक भी नहीं हो जाएगा, इसके दाने दाने ऐसे ही रहेंगे। तो अच्छे से कोट कर देना है स्पिनच की प्योरी को इससे। और इसे हम क्या करेंगे, 1-2 मिनट कवर करके लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे, तो कच्चापन हो वो भी निकल जाएगा और राइस अच्छे से जो भी फ्लेवर हो, जो भी फ्रेगरेंस हो वो इसमें सोक कर लेगा और एक अच्छा सा टोस्टी टोस्ट किया हुआ फ्लेवर भी आ जाएगा। और ये देखिए कलर भी है वैसे का वैसा ही है, हरा का हरा ही है, कलर भी चेंज नहीं हुआ है और हमारा राइस एकदम परफेक्टली कोट हो गया है। एकदम टेस्टी रेसिपी है ये। अगर आप में पनीर के चंक डाल दीजिए इसमें तो एक वन पॉट मील जैसा भी हो जाता है। साथ में अगर आप वेजिटेबल्स सलाद सर्व कर दीजिए तो सैलड के साथ ये एक वन पॉट मील परफेक्ट, आपको कुछ नहीं चाहिए, एकदम हेल्दी टेस्टी इजी रेसिपी हो जाती है और मेरे घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद है ये राइस। और आधा बैटर मैंने निकाल लिया है काले चने वाला, आधे में मैं डालूंगी थोड़ा सा इनो और इसे कर देंगे मिक्स। और इसका मैं चिल्ला जैसा बनाऊंगी, वहाँ कुछ डोसा या कुछ बनाने की बनाना का सोचा था मैंने, पर अभी बहुत जल्दी हो गई, सबको खाना है एक साथ में। हस्बैंड को एक्चुअली जाना है वीर की school में, करिकुलम नाइट है आज वहाँ पे। और यहाँ पे मैंने टोमेटो केचप और शेजवान चटनी को मिक्स कर लिया है उसको फ्लेवर देने के लिए। तो सभी लोग अभी खाने की जल्दी कर रहे हैं और मुझे सबको गर्मा गर्म देना है, तो मुझे फटाफट से जो जिस तरह से सोचा मैंने कर लिया। तो फटाफट से थोड़ा ठीक जैसा डोसा जैसा मैं इसको कर लूँगी। करिकुलम नाइट है तो हम दोनों ही जाने वाले थे, पर बच्चे लोगों को छोड़ के जाने का मन नहीं किया। थोड़ा सा वेदर भी आजकल रेनी हो रहा है और जब थंडरस्टॉर्म होता है ना तो वीर बहुत डर जाता है। और वेदांत अभी इतना बड़ा नहीं है कि इतने छोटे बच्चे को उसके साथ छोड़ के जाए जब वेदर ख़राब हो, इसीलिए हस्बैंड ही जाएंगे और मैं नहीं जाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने सुबह बनाई थी सब्जी, जो backyard में से वेजिटेबल लाई थी ना तांदलजा की, वो तो वो स्प्रेड कर दी है। ऊपर से हल्का सा पनीर, थोड़ा सा सॉस, साथ में कटा हुआ अनियन और टमाटर। और आप चाहो तो अपनी पसंद के कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हो यहाँ पे, हल्का सा चीज़ ताकि ये हो जाए स्टिक।
और ये देखिए फटाफट से बनाने में जल्दी इतनी कर रहा था ना वीर इस टाइम पे कि मुझे खाना है खाना है, तो मैंने बना लिया। एक हेल्दी यमी टेस्टी सा हो गया हमारा dinner. Dinner हो गया है, वेदांत अपने काम में लगा है, हस्बैंड गए हैं वीर की school में और मैं वीर को लेके बैठी हूँ उसको स्टडी करवाने के लिए। वैसे school में से कुछ ऐसा होमवर्क नहीं आता, यहाँ पे पॉलिसी ही होती है कि बच्चों को school से कुछ होमवर्क देते नहीं है, पर टीचर ऑलवेज रेकमेंड करती है कि कम से कम थर्टी मिनट्स इनको रीड करवाओ और थोड़ी राइटिंग की प्रैक्टिस भी करवाओ। आजकल बच्चों को वैसे राइटिंग की प्रैक्टिस इतनी होती नहीं है। मोस्ट ऑफ द थिंग बच्चे लोग कंप्यूटर पे ही करते हैं, घर पे भी और school पे भी। तो थोड़ा बहुत राइटिंग का करवा रही हूँ, थोड़ा नैरेटिव राइटिंग का भी प्रैक्टिस हो जाएगा और बच्चे को स्टोरी में क्या हुआ वो भी पता चल जाएगा। और अभी हुआ है फाइव थर्टी पी एम और dinner सबका हो गया है। वीर एक हल्का फुल्का सा dinner मिल्क और ऐसा कुछ करेगा हाँ सेवन पी एम के अराउंड। बाकी सबका हो गया है तो kitchen भी ऑलमोस्ट क्लीन हो गया है। तो जब बच्चे लोगों की school होती है तो हमारा सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है शाम को।
To do all capital because that's what it says on the story.
No, no, all capital is not correct.
But it's it's what is on the story.
Okay, but all capital is, means you are shouting.
It but that's on the it that's on the thing.
When you
But supposed like that.
because that, that means here all capital, that means shouting.
Okay.
So,
Okay. Then I'll do this.
so when you ha-, you have to show that you are shouting, then only write all capitals. Okay,
Okay.
understood?
Okay. No temp issues of issues states of emergency ahead of hurricane.
तो गवर्नमेंट की तरफ से मैसेज आया था, वो ही पढ़ रहा है।
According to WJF, Governor Ian Kemp issued a
गवर्नमेंट, गवर्नर ऑफ, uh, जॉर्जिया ने जो मैसेज रिलीज़ किया था कि स्टेट ऑफ इमरजेंसी, वही वीर को मैं रीड करवा रही हूँ ताकि उसकी वोकेबलरी भी अच्छी हो। वैसे हमारे यहाँ पे इतना इफेक्ट नहीं है, साउथ ऑफ जॉर्जिया में बहुत सारा है, पर स्टेट ऑफ इमरजेंसी पूरे स्टेट में लगती है।
August 29 entire state of Georgia in comparison.
तो वही नए वर्ड्स भी सीखे, इसी के लिए उसी को रीड करवा रही हूँ। तो vlog का भी यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप आप लोगों को vlog पसंद आया हो तो इसे लाइक और channel को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले vlog में, तब तक के लिए बाय, टेक।